नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel the PCM Vision में। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो में हम लोग class 12th Economics के एमसीक्यू टाइप मॉडल पेपर को डिस्कस करेंगे, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए जो मॉडल पेपर जारी किया गया है उसके प्रश्नों को डिस्कस करने वाले हैं। फिर उसके बाद हम लोग सब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए जो मॉडल पेपर जारी किया गया है उसको भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो वीडियो पे आप लोग अंत तक बने रहें और चैनल पे पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको झारखंड एकेडमिक काउंसिल के द्वारा जारी किया गया class 12th के प्रत्येक सब्जेक्ट के मॉडल पेपर का Solution प्रोवाइड करवाया जा रहा है। ठीक है, तो चलिए अब हम लोग शुरू करते हैं और डिस्कस करते हैं एक एक करके सारे प्रश्नों को। तो यहाँ पे देखिए कुछ सामान्य निर्देश दिया हुआ है, दिया गया है, इसको तो आप लोग जानते ही होंगे कि टोटल 40 प्रश्न रहेगा, प्रत्येक प्रश्न आपका एक एक नंबर का रहने वाला है। ठीक है, चलिए अब हम लोग डायरेक्ट प्रश्नों पे आते हैं। तो देखिए बच्चों, पहला प्रश्न है कि अर्थव्यवस्था की किस समस्या का संबंध उत्पादन की तकनीक के चयन से है। किसका बात किया जा रहा है? उत्पादन की तकनीक के चयन का बात किया जा रहा है। इसका मतलब यह हुआ कि कौन से तकनीक का प्रयोग करके, किसका चयन करके हम लोग उत्पादन करें, पूंजी प्रधान तकनीक का प्रयोग करके उत्पादन करें कि आपका श्रम प्रधान तकनीक का प्रयोग करके उत्पादन करें। तो मोटा मोटी आपका वही कहा जा रहा है कि कैसे उत्पादन करें। ये जो आपका है कैसे उत्पादन करें, ये आपका किससे संबंधित है? उत्पादन के तकनीक के चयन से संबंधित है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्लियर है बच्चों? चलिए आते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है आपका कि कुल उपयोगिता अधिकतम होती है जब सीमांत उपयोगिता का मान होता है। तो कुल उपयोगिता कब अधिकतम होती है? जब सीमांत उपयोगिता का मान कब क्या होता है? जीरो होता है। ठीक है, यहाँ पे ग्राफ से आप लोग समझिए। देखिए बच्चों, यहाँ पे देखिए ये जो वक्र है आपका, ये वक्र आपका क्या हो गया? टीयू का वक्र हो गया, टोटल यूटिलिटी, यानी कि आपका कुल उपयोगिता का वक्र हो गया। और ये जो वक्र है बच्चों आपका, ये वक्र किसका है? आपका एमयू का वक्र है, यानी कि सीमांत उपयोगिता का वक्र है। तो देखिए यहाँ पे आपका इस पॉइंट पे क्या हो रहा है? टीयू अधिकतम हो रहा है। ठीक है, और इस पॉइंट पे आपका क्या हो रहा है? उसी पॉइंट के सामने देखिए आपका एमयू क्या हो रहा है? जब एमयू जीरो हो रहा है तभी आपका टीयू क्या हो रहा है? अधिकतम हो रहा है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जब आपका टीयू अधिकतम होता है उस समय एमयू क्या का वैल्यू क्या हो जाता है? जीरो हो जाता है। ठीक है, देखिए ये भी क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है कि कुल उपयोगिता का मान घटता है तब सीमांत उपयोगिता क्या होता है? तब सीमांत उपयोगिता देखिए यहाँ नीचे आ गया, तब सीमांत उपयोगिता आपका क्या हो जाता है? ऋणात्मक हो जाता है। इसे भी आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है आपका कि सामान्यतः एक उदासीनता वक्र होता है, तो उद-, उदासीनता वक्र आपका कैसा होता है? तो यहाँ पे पहले मैं आपका उदासीनता वक्र का वक्र मैं बत-, बना दे रहा हूँ, उसको देखिए। तो देखिए इस प्रकार से आपका उदासीनता वक्र होता है बच्चों। तो ये एक किस प्रकार से देखिए आपका ये मूल बिंदु की ओर उठा हुआ है, मतलब मूल बिंदु की ओर क्या है? उत्तल है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मूल बिंदु की ओर उत्तल होता है। ठीक है, देखिए आपका उदासीनता वक्र जितना ज़्यादा दूरी पर रहेगा ना बच्चों, वो उदासीनता वक्र उतना ही अच्छा माना जाता है, इसे भी आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि सामान्यतः एक मांग वक्र की ढाल होती है। तो पहले हम यहाँ पे मांग वक्र बना देते हैं बच्चों। देखिए इस प्रकार से आपका मांग वक्र, मांग वक्र होता है क्या। देखिए आपका ये जो एक्सिस है आपका वाई एक्सिस में क्या दर्शाया जाता है, प्राइस को दर्शाया जाता है, और एक्स एक्सिस में आपका क्या दर्शाया जाता है, क्वांटिटी को यानी कि मात्रा को दर्शाया जाता है। और इस प्रकार से आपका क्या होता है, मांग वक्र होता है। तो इसकी जो ढाल है देखिए बच्चों, ये कैसा ढाल है, ये ऊपर से नीचे आ रहा है, मतलब कि घट रहा है यानी कि ऋणात्मक हो रहा है, ठीक है। तो इसकी जो ढाल होती है वो कैसा होता है, ऋणात्मक होता है। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि एक सरल रेखा मांग वक्र के मध्य बिंदु पर मांग की लोच होती है, तो क्या होती है मांग की लोच मध्य बिंदु पर, आपसे सो पूछा जा रहा है। तो देखिए मांग वक्र पहले हम लोग बनाते हैं। देखिए इस प्रकार से आपका मांग वक्र होता है। तो ये मांग वक्र में मध्य बिंदु कहाँ हो जाएगा, यहाँ पे आपका मध्य बिंदु हो जाएगा। तो यहाँ पे आपका ईडी, ईडी का वैल्यू क्या होता है सो आपसे पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे जो आपका ईडी का वैल्यू होता है बच्चों, यहाँ पे आपका एक होता है, ठीक है। और अगर यहाँ पूछे, अगर देखिए क्या होता है, पिछला साल का अगर आप मॉडल पेपर देखें और तो बोर्ड एग्जाम के क्वेश्चन को देखें तो इसी प्रकार से आपका एक मांग वक्र दे देता है और ये पॉइंट देता है, इसका नाम देता है, मान के चलते ये यहाँ पे पूछता है कि ईडी का वैल्यू क्या होगा। तो यहाँ पे जो आपका ईडी का वैल्यू होता है बच्चों वो हो जाता है जीरो हो जाता है, ठीक है। क्या हो जाता है, ईडी का वैल्यू यहाँ पे जीरो हो जाता है। अगर यहाँ पे दे दे, यहाँ पे कोई पॉइंट दे दे, मान के चलते बी, और पूछे कि बी पॉइंट पर आपका ईडी का वैल्यू क्या होगा, मांग की लोच क्या होगा, तो यहाँ पे क्या हो जाता है, ईडी का क्या हो जाता है बच्चों, ईडी का वैल्यू आपका इन्फिनाइट हो जाता है। क्या हो जाता है, इन्फिनाइट हो जाता है, ठीक है। मतलब ऊपर की ओर जाएंगे तो ईडी का वैल्यू बढ़ता है और नीचे की ओर जाएंगे तो ईडी का मतलब आपका मांग की लोच, इलास्टिसिटी, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड, ठीक है। तो इसका वैल्यू क्या होता है, गिरता है। अगर यहाँ पे दे दे तो यहाँ पे ईडी का वैल्यू क्या होता है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, देखिए तो यहाँ पे ईडी का वैल्यू क्या हो जाता है, ऊपर की ओर जा रहा है तो एक से क्या होगा बच्चों, एक से आपका क्या होगा, अधिक होगा, ठीक है। और यहाँ देखिए नीचे आ रहा है, यहाँ पे कोई पॉइंट दे दिया, मान के चलते हैं डी पॉइंट दे दिया, ठीक है। यहाँ पे मैं थोड़ा कलर चेंज कर लेता हूँ तब अच्छा लगेगा, ठीक है। यहाँ पे कोई पॉइंट दे दिया डी, इस तरह से देखिए फिगर दे देता है और पूछता है एग्जाम में, इसलिए मैं आपको यहाँ पे बता दे रहा हूँ तो आपके आपकी बोर्ड एग्जाम में दिक्कत ना हो, ठीक है। यहाँ पे आपका दे दिया डी पॉइंट, पूछेगा कि डी पॉइंट पर मांग की लोच का मान क्या होगा, तो डी पॉइंट पर मांग की लोच का मान क्या होगा। देखिए अभी मैंने आपको बताया कि ईडी का वैल्यू जब नीचे आएगा तो ईडी का वैल्यू क्या होता है, कम होता है। तो यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ पे एक है तो कम होगा, मतलब क्या होगा, एक से कम हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ईडी का वैल्यू क्या हो जाएगा बच्चों, एक से कम हो जाएगा, इससे भी आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का क्या पूछा गया था, मध्य बिंदु पर, तो मध्य बिंदु पर क्या हो जाएगा, एक के बराबर हो जाएगा। तो एक आपका कौन से ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर बी में, तो ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा। क्लियर है बच्चों, सारा डिस्कस कर देना ताकि आपकी बोर्ड एग्जाम में कोई भी दिक्कत ना हो, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किस वक्र का आकार उल्टा यू आकार का होता है। यू आकार आपका इस प्रकार से होता है, तो उल्टा यू आपका इस प्रकार से हो गया। तो इस प्रकार के ये जो आकार है वो किस वक्र का होता है, तो यहाँ पे देखिए इस किसका होता है बच्चों, औसत उत्पाद का होता है।
जो औसत उत्पाद के वक्र का आकार होता है आपका इस प्रकार से होता है, उल्टा यू आकार का होता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। यहाँ पे देखिए ऑप्शन आपका है कि औसत स्थिर लागत, औसत परिवर्ती लागत, सीमांत लागत। तो इसके भी वक्र का आकार किस प्रकार से होता है वो भी हम लोग यहाँ पे जान लेते हैं, क्योंकि बोर्ड एग्जाम में ये भी तो पूछा जा सकता है कि औसत स्थिर, स्थिर लागत का वक्र का आकार किस प्रकार से होता है। तो देखिए पहले हम बता देते हैं आपको कि औसत स्थिर लागत का जो आकार होता है वो किस प्रकार से होता है। इसका जो आकार होता है बच्चों आपका अति परवलीय आकार का होता है। मतलब अति परवलीय आकार का मतलब इस प्रकार से जो आकार होता है इसी को कहा जाता है अति परवलीय आकार, ठीक है। तो औसत स्थिर लागत का जो आकार होता है वो आपका इस प्रकार से होता है। अगर पूछे कि औसत परिवर्ती लागत का आकार किस प्रकार से होता है तो औसत परिवर्ती लागत का जो आकार होता है बच्चों वो आपका यू शेप का होता है, यू, यू, यू के जैसा होता है, ठीक है। तो औसत परिवर्ती लागत और सीमांत लागत दोनों का जो आकार होता है आपका यू की तरह होता है, यू शेप का होता है। तो आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगर पूछे औसत स्थिर लागत का आकार किस प्रकार से होता है तो अति परवलीय वक्र के जैसा होता है, अति परवलीय के आकार के जैसा होता है, ठीक है। चलिए तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी होगा, ठीक है। औसत, औसत उत्पाद का आकार जो होता है, वक्र का आकार जो होता है वो उल्टा डी आकार का होता है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि उत्पादन फलन Q equal to A L के पावर अल्फा के के पावर बीटा के पैमाने में प्रतिफल का माप है। तो देखिए बच्चों ये जो इक्वेशन है आपका वो क्या है, तो ये आपका कॉब डगलस इक्वेशन है, कॉब डगलस फंक्शन है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे, यहाँ पे तीन कंडीशन होता है। क्या कंडीशन होता है, अल्फा प्लस बीटा। जब अल्फा प्लस बीटा एक के बराबर होता है तब क्या बताता है, तब बताता है आपका स्थिर पैमाने का प्रतिफल बताता है, ठीक है। जब अल्फा प्लस बीटा, जब अल्फा प्लस बीटा एक से कम होता है, एक से कम होता है तब क्या बताता है, तब बताता है आपका, यहाँ पे एक से कम में लिख देता हूँ, तब आपका बताता है घटते प्रतिफल। क्या बताता है, घटते प्रतिफल की माप को बताता है। जब अल्फा प्लस बीटा, जब अल्फा प्लस बीटा का जो मान होता है बच्चों एक से ज़्यादा होता है तब क्या बताता है, बढ़ते प्रतिफल की माप को बताता है। तो यहाँ पे देखिए प्रत्येक में आपका अल्फा प्लस बीटा आ रहा है, तो अल्फा प्लस बीटा क्या बता रहा है, पैमाने का प्रतिफल का माप बता रहा है। एक बार अगर ज़्यादा हो जा रहा है एक से तब आपका बता रहा है बढ़ते का, अगर एक से कम हो जा रहा है तब आपका बता रहा है घट से घटते का। तो अल्फा प्लस बीटा क्या बता रहा है, पैमाने के प्रतिफल के माप को बता रहा है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है बच्चों कि जब सीमांत लागत औसत लागत से कम होती है तब औसत लागत क्या होता है, घटती है, न्यूनतम होती है, बढ़ती है या अधिकतम होती है। तो इसको भी समझने के लिए मुझे यहाँ पे वक्र यानी कि ग्राफ का प्रयोग करना पड़ेगा। तो देखिए सबसे पहले हम वक्र बनाते हैं किसका, औसत लागत का यानी कि एसी का, एवरेज कॉस्ट का। तो एवरेज कॉस्ट का जो ग्राफ होता है बच्चों वो आपका इस प्रकार से होता है, यू आकार का, ठीक है। अब हम लोग बनाते हैं सीमांत लागत का ग्राफ। यहाँ पे मैं एसी लिख देता हूँ। अब सीमांत लागत का ग्राफ बनाते हैं। तो सीमांत लागत का जो ग्राफ होता है आपका इस प्रकार से होता है, एमसी का ग्राफ। तो यहाँ क्वेश्चन क्या पूछा है कि जब सीमांत लागत क्या होता है, औसत लागत से कम होता है, तो औसत लागत, ये आपका औसत लागत का ग्राफ हो गया और ये आपका सीमांत लागत, यानी कि यहाँ पे आपका क्या है, सीमांत लागत कम है। देखिए ऊपर जो रहेगा वो ज़्यादा हो गया, जो नीचे रहेगा वो आपका क्या हो गया, कम हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे ये ऊपर में है तो ये ज़्यादा हो गया, यहाँ पे ये नीचे है तो ये क्या हो गया, कम हो गया। अब इसको थोड़ा कलर चेंज करके हम लोग यहाँ पे देखते हैं, ठीक है। देखिए अब यहाँ पे क्या पूछा है कि तब औसत लागत क्या होता है, तो देखिए बच्चों औसत लागत भी ऊपर से तब क्या हो रही है, नीचे आ रहा है, मतलब नीचे आ रहा है मतलब क्या हो रहा है, घट रहा है। तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर ये हो जाएगा, यानी कि घटती है, ठीक है। यहाँ पे एक तरह से और क्वेश्चन पूछ सकता है कि जब एमसी का जो वक्र है और एसी के वक्र एक दूसरे को जहाँ काटती है वहाँ पे क्या कंडीशन बनता है, तो वहाँ पे जो कंडीशन बनती है बच्चों, यानी कि जो आपका सीमांत लागत है और औसत लागत आपका दोनों क्या होती है, बराबर हो जाती है। इससे भी आप लोग ध्यान में रखिएगा, ठीक है। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है आपका कि उत्पादन की मात्रा में परिवर्तन करने से औसत लागत में परिवर्तन नहीं होता है, मतलब किस लागत में परिवर्तन नहीं होता है सो आपसे पूछा जा रहा है। तो किस लागत में परिवर्तन नहीं होता है, कुल स्थिर लागत में परिवर्तन नहीं होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला जो क्वेश्चन है आपका कि निम्नलिखित में से किस बाजार में एक फर्म कीमत स्वीकारक होता है, तो पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में क्या होती है बच्चों, फर्म आपका ये कीमत स्वीकारक होता है। वो आप जिस देखिए जहाँ पे पूर्ण, पूर्ण प्रतियोगिता का मतलब क्या हुआ, परफेक्ट कंपटीशन, और जहाँ पे पूरा कंपटीशन होता है, ठीक है, वो क्या होता है, फर्म कीमत स्वीकारक होता है। देखिए मान के चलते हैं कि एक दुकान दस रुपये में कुछ सामान बेच रहा है, एक एक दुकान आठ रुपये में, ठीक है, तो ये दस रुपये में बेचेगा तो कोई लेगा क्या, नहीं ना। ग्राहक बोलेगा मुझे आठ रुपया में दीजिए, तब आठ रुपया में इसको स्वीकार करना पड़ेगा, कीमत ये स्वीकार करना पड़ेगा, ठीक है, तो ये, ये तभी ये बेच पाएगा, नहीं तो इसका सामान वो धरले रह जाएगा। तो ये, ये सब कौन बाजार होती है, तो ये पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में होती है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है यहाँ कि एक पूर्ण प्रतियोगी फर्म के संतुलन के लिए निम्न में से कौन सा विकल्प सही है। तो देखिए बच्चों पूर्ण प्रतियोगी फर्म के बारे में बात किया जा रहा है, तो इसके लिए दो कंडीशन होता है। पहला कंडीशन क्या होता है कि जो एमआर होता है बच्चों वो एमसी के बराबर होना चाहिए, और दूसरा कंडीशन संतुलन के लिए क्या होता है कि जो एमसी का वक्र होता है बच्चों वो एमआर के जो वक्र होता है उसको नीचे से काटना चाहिए, वो दूसरा कंडीशन होता है संतुलन के लिए। तो दूसरा कंडीशन आपका ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है, तो पहला ही इसका जो कंडीशन है आपका एमआर बराबर एमसी ऑप्शन में है, तो ये आपका सही होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे थोड़ा ध्यान दीजिए, क्वेश्चन ऑप्शन को ध्यान से पढ़िए। देखिए जो ऑप्शन नंबर बी और सी आपका जो है वो यही ऑप्शन से छेड़छाड़ करके लाया गया है। कैसे लाया गया है, एम आर बराबर देखिए एम आर बराबर एम सी होता है, ये हम लोग जानते ही हैं, ठीक है। तो ये देखिए बच्चों यहाँ पे देखिए एम सी को इधर लाएंगे, यानी कि ये एम सी आपका क्या है अभी प्लस में है, तो इधर लाएंगे तो क्या होता है, अगर बराबर की इस साइड लाया जाता है तो क्या होता है, माइनस में होता है, तो M R minus M C होगा, और इधर कुछ नहीं बचा मतलब जीरो बचा, तो एम आर बराबर एम सी को तो ही हम लोग लिख सकते हैं ना, M C M R minus M C बराबर जीरो, तो यही तो आपका ऑप्शन बी में भी दिया हुआ है, तो ऑप्शन बी भी इसका सही होगा। अब एम आर बटा एम आर भागा एम सी के बराबर वन कैसे लाया गया तो समझिए। देखिए हम लोगों ने क्या जानते हैं कि एम आर बराबर क्या होता है, एम सी होता है बच्चों। तो यहाँ पे देखिए एक थोड़ा बच्चा में आप लोग पढ़ेंगे समझिए कि किसी भी संख्या को अगर हम लोग एक से गुना करते हैं तो वो संख्या वही रहता है, ठीक है, फिर वही आता है। जैसे कि दो गुना एक से हम लोग गुना करते हैं तो फिर बराबर वही आता है, दो ही आता है। तीन गुना एक से तीन को एक से गुना करेंगे तो तीन ही आएगा, ठीक है। उसी प्रकार से x को एक से गुना करेंगे तो x ही आएगा, ठीक। उसी प्रकार से हम लोग mc को एक से गुना करेंगे बच्चों तो क्या आएगा, एमसी आएगा, ठीक है। वही है वहाँ, तो एमआर की जगह एमआर ही और एमसी को एक से गुना करेंगे तो एमसी, एमसी ही होगा, ठीक है। अब देखिए एमसी यहाँ पे क्या है, गुना, बराबर का इधर मिलाएंगे गुना को तो क्या होता है बच्चों, भागा होता है, तो एमआर भागा क्या हो जाएगा, एमसी। और इधर आपका क्या है, ये गुना में एक था तो यहाँ पे सिर्फ एक बचा, ठीक है। तो ये भी आपका एक तरह से बन रहा है, तो देखिए यहाँ बटा मतलब भागा दिया हुआ है, तो ऑप्शन सी भी एक तरह से सही है, ठीक है। मतलब कि पहला ऑप्शन से ही आपका दूसरा और तीसरा ऑप्शन मैथमेटिकली, मैथमेटिकली आपका छेड़छाड़ करके लाया गया। तो इस प्रकार से जो इसका सही उत्तर होगा बच्चों, ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से थोड़ा ये इस प्रकार का क्वेश्चन उतना लेंथी क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में नहीं देगा, ठीक है, लेकिन दे देता है तो थोड़ा आप लोग ध्यान से ऑप्शन को पढ़िएगा। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला जो क्वेश्चन आपका है बच्चों कि देखिए एक फिगर दिया हुआ है, फिगर में पूछ रहा है कि निम्नलिखित रेखा चित्र में पूर्ति की लोच की मान की माप क्या होगी। इस प्रकार से आपका फिगर है, कहाँ से आपका जो ये पूर्ति की जो रेखा है बच्चों कहाँ से निकल रही है, एक्स अक्ष से निकल रही है, ठीक है। एक्स अक्ष से निकल रही है, तब पूर्ति की जो पूर्ति की लोच की मान होती है बच्चों वो क्या हो जाता है, वो आपका हो जाता है एक से कम होता है। जब एक्स अक्ष से निकलेगा, जब एक्स अक्ष से निकलेगा तब जो ई एस की जो वैल्यू होगी वो क्या होगी, एक से कम होगा, ठीक है, इस प्रकार से होगा। जब यहाँ से निकलेगा वाई एस से, इस प्रकार से दे दिया। अब पूछेगा कि पूर्ति की लोच की मान क्या होगी, तब पूर्ति की लोच की जो मान होगी बच्चों वो एक से ज़्यादा होगा। क्या होगा, एक से ज़्यादा होगा। अगर यहाँ से एक फिगर इस प्रकार से दे दिया रेखा, ठीक है, इस प्रकार से रेखा दे दिया, और ये आपका क्या है, ये आपका कह सकते हैं, ये आपका इसको क्या बोलते हैं, मूल बिंदु बोलते हैं, ठीक है। मूल बिंदु से अगर कोई रेखा निकलती है, ये पूर्ति की रेखा निकलती है, तो यहाँ पे पूछेगा कि पूर्ति की लोच का मान क्या होगा, तब क्या हो जाएगा, यहाँ से अब निकले तब क्या हो जाएगा, ई एस इक्वल टू एक होता है। क्या होता है, ई एस इक्वल टू एक होता है। इसे आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो कहाँ से निकल रही है, एक एस से निकल रहा है, तब क्या होगा, एक से कम होगा, ठीक है। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा एक से कम किसमें दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर बी में, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका कि एक मुश्त कर लगाने से किसी वस्तु की पूर्ति पर क्या प्रभाव होता है। तो एक मुश्त यानी कि एक बारगी सब कर, सब सारा टैक्स एक बारगी लगा दिए तो किसी वस्तु पर क्या होगा, सारा टैक्स एक बारगी लगा देगा तो वस्तु का दाम बढ़ जाएगा। वस्तु का दाम बढ़ेगा तो लोग क्या खरीदेंगे, खरीदेंगे, कम खरीदेंगे। अगर कम खरीदेगा बच्चों, कम खरीदेगा तो ऑटोमेटिक उसकी पूर्ति कम हो जाएगी ना। कम खरीदेगा आदमी तो बनाने वाला क्या कर देगा, कम कर देगा ना, क्या बनाएगा, फालतू में फेंकेगा क्या बना करके, नहीं ना। तो क्या होगी, पूर्ति में क्या हो जाएगी, पूर्ति में कमी हो जाएगी। तो पूर्ति में कमी किसमें दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर एक में दिया हुआ है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है आपका चौदह नंबर कि अन्य बातें समान रहने पर किसी वस्तु के मांग में वृद्धि होने से बाजार संतुलन पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो बाजार संतुलन पर क्या प्रभाव पड़ता है, अन्य बातें समान रहने पर संतुलन कीमत एवं संतुलन की मात्रा में क्या होगी, वृद्धि हो जाएगी। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, अधिकाई मांग की स्थिति में कीमत में परिवर्ती होती है, यानी कि अधिकाई का मतलब क्या होता है, अधिक। तो अधिक मांग की स्थिति में क्या होता है, किसी वस्तु का अगर अधिक मांग होने लगे तो उसकी कीमत में क्या होता है बच्चों, वृद्धि हो जाती है, कीमत उसका बढ़ा दिया जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा। एग्जाम्पल के तौर पर समझ सकते हैं, जब शुरू शुरू में 2020 में आपका कोरोना आया था बच्चों 2020 में, उस समय मास्क की मांग क्या हो गई थी, एकदम से अचानक बढ़ गई थी मास्क की मांग, ठीक है। तो उस समय क्या हुआ था, जो दुकानदार के पास मास्क था वो क्या क्या था, दाम को, मास्क के दाम को बढ़ा दिया था, क्योंकि मास्क का जो मांग था बच्चों वो बहुत ही ज़्यादा होने लगा था, इस वजह से क्या किया था, मास्क के दाम को ही बढ़ा दिया था, ठीक है। तो किसी वस्तु के मांग में अगर वृद्धि हो रही है तो उसके दाम में क्या होती है, ए, उसके दाम में भी वृद्धि होती है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि अधिकाय पूर्ति की स्थिति होती है जब, तो अधिकाय पूर्ति की स्थिति कब होती है, जब क्या हो, डिमांड कम हो, मांग कम हो, तभी आपकी पूर्ति अधिक होती है, ठीक है। अधिकाय पूर्ति यानी कि पूर्ति ज़्यादा होने लगती है। तो देखिए तो यहाँ पे ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। देखिए यहाँ पे ये जो चिन्ह होता है ना ये ला, तो इसका मतलब क्या होता है, जने डकवा फारल है, जने दो है उन्हें क्या होता है, ज़्यादा होता है, ठीक है। तो उन्हें ज़्यादा होता है और जने एक है इधर, ये गो, ये कोई आपका पॉइंट है, उधर क्या होता है, उधर उधर आपका कम दर्शाया जाता है कि इधर कम है। तो देखिए हमने क्या देखा कि अधिकाय पूर्ति की स्थिति में क्या होता है, डिमांड आपका कम होने, कम होता है, यानी कि जो आपका मांग है बच्चों वो मांग कम होता है। तो यहाँ पे देखिए ये मांग यहाँ पे कम है, देखिए इधर एक पॉइंट बाद डिमांड है, तो ये आपका इस प्रकार से ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। सत्रहवां क्वेश्चन है कि अन्य बातें समान रहने पर किसी वस्तु की पूर्ति में कमी होने से बाजार संतुलन पर क्या प्रभाव होगा। तो देखिए अगर आपको चौदहवां क्वेश्चन को आप लोग ध्यान दिए होंगे तो वहाँ पे मांग को लेकर के रिलेटेड क्वेश्चन था, यहाँ पे आपका पूर्ति को लेकर के रिलेटेड क्वेश्चन है। तो देखिए क्या पूछा है कि पूर्ति में कमी होने से बाजार संतुलन पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो पूर्ति में कमी होने से क्या प्रभाव पड़ेगा, किसी वस्तु का बाजार में कम पूर्ति होगी, कम पूर्ति होगी तो क्या होगी बच्चों, बाजार में कम सामान रहेगा, उसका ज़्यादा लोग मांग करेंगे तो क्या होगी, कीमत बढ़ेगा, तो संतुलन कीमत में वृद्धि आएगी और संतुलन की मात्रा में भी कमी होगी। तो ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। <clears throat> नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका अठारहवां क्वेश्चन कि एकाधिकार में अधिकतम कुल आगाम के उत्पादन स्तर पर वस्तु की मांग की लोच क्या होगी। यहाँ पे क्या पूछा है, एकाधिकार में कब पूछा है, क्या कंडीशन लगाया है, अधिकतम कुल उत्पादन स्तर पर। तो अधिकतम कुल उत्पादन के स्तर पर मांग की लोच क्या होता है, एक होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ये क्या हो जाता है बार बार, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन निकाल लेते हैं एक बार मैं, रुकिए। तो अठारहवां नंबर क्वेश्चन हम लोगों ने देख लिया बच्चों कि एकाधिकार में जब अधिकतम कुल आगाम के उत्पादन स्तर पर मांग की लोच क्या हो जाता है, आपका एक हो जाता है, ऑप्शन नंबर बी होगा। चलिए आते हैं उन्नीसवां क्वेश्चन पे। उन्नीसवां क्वेश्चन आपका है कि द्वि अधिकार में विक्रेताओं की संख्या कितनी होती है। तो यहाँ पे नाम से ही पता चल रहा है द्वि में तो डुअल होता है, यानी कि आपका दो हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किस बाजार में विविधीकृत वस्तुओं का उत्पादन होता है। तो किस बाजार में आपका विविधीकृत का मतलब क्या हुआ, अलग-अलग वस्तुओं का उत्पादन होता है। तो किस बाजार में होता है, एकाधिकृत जो आपका प्रतियोगिता बाजार होता है बच्चों, उसमें आपका विविधीकृत यानी कि अलग-अलग वस्तुओं का उत्पादन होता है। पूर्ण प्रतियोगिता में आपका एक ही जैसी वस्तुओं का उत्पादन होता है, एकाधिकार में तो उत्पादन करने वाला एक ही होता है, ठीक है। तो एक ही मतलब एक ही व्यक्ति होता है, एक ही निजी हाथों में होता है, एक ही वहाँ पे उत्पादन करने वाला होता है, ठीक है। तो एकाधिकार एकाधिकृत में क्या होता है, अलग अलग वस्तुओं का उत्पादन होता है, और पूर्ण प्रतियोगिता में क्या होता है बच्चों, एक जैसे वस्तुओं का उत्पादन होता है। तो इस क्वेश्चन आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि the general theory of employment invested and invest and money नामक पुस्तक के लेखक कौन है। तो यहाँ पे देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा जे एम कीन्स। यहाँ पे आप ऑप्शन बढ़िया से पढ़िएगा, ऑप्शन में अंतर क्या है, यहाँ पे जे एन केन्स है और यहाँ पे जे एम कीन्स है, यानी कि यहाँ एम और एन का अंतर है, ठीक है। तो जल्दीबाजी नहीं, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है, डेढ़ घंटे का समय दिया, दिया गया है आपको, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए, तो जे एम कीन्स इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। यानी कि जॉन मिनराल्ड केन्स इसका राइट आंसर होगा। और इसी को क्या कहा जा, इसी को कहा जाता है समष्टि अर्थशास्त्र का पिता, यानी कि मैक्रो इकोनॉमिक्स के जनक इसी को कहा जाता है बच्चों। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है आपका कि जीडीपी और एनडीपी में क्या संबंध है। अगर मेरा आप लोगों ने राष्ट्रीय आय के लेक्चर को देखा होगा तो वहां पे मैंने आपको संबंध बताया था कि जो एनडीपी बराबर होता है बच्चों, एनडीपी, एनडीपी का मतलब क्या हो, नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट, ठीक है, यानी कि शुद्ध घरेलू उत्पाद बराबर क्या होता है, सकल घरेलू उत्पाद, यानी कि यहाँ पे मैं डायरेक्ट जीडीपी ही लिख देता हूँ, जीडीपी प्लस जीडीपी माइनस क्या होता है, जीडीपी माइनस मूल्य ह्रास होता है। तो यहाँ पे देखिए इस ये फॉर्म में आपको मैंने फार्मूला बताया था एक तरह से, ठीक है। तो जीडीपी अब आप किस फॉर्म में पूछा, जीडीपी पहले रखा गया है, तो यहाँ पे देखिए जीडीपी बराबर क्या हो जाएगा, जीडीपी, जीडीपी बराबर क्या हो जाएगा, ये मूल्य ह्रास को माइनस में इधर लाएंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, यानी कि एनडीपी प्लस एनडीपी प्लस क्या हो जाएगा, मूल्य ह्रास हो जाएगा। तो किस ऑप्शन में दिया हुआ है एनडीपी प्लस मूल्य ह्रास, तो देखिए आपका ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किस वस्तु के निर्माण में गेहूं एक मध्यवर्ती वस्तु है। तो मध्यवर्ती वस्तु किसको कहते हैं, तो ऐसी वस्तु को मध्यवर्ती वस्तु कहते हैं जिसकी मदद से अंतिम वस्तुओं का निर्माण किया जाता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर सकते हैं, एग्जाम्पल के तौर पर समझ सकते हैं बच्चों कि जैसे कि साइकिल, साइकिल के लिए क्या, साइकिल के निर्माण के लिए क्या क्या चाहिए, तो टायर चाहिए, टायर चाहिए, ट्यूब चाहिए, हैंडल चाहिए। तो ये जो सब है बच्चों ये क्या है, एक मध्यवर्ती वस्तु है साइकिल के लिए, ठीक है। तो यहाँ गेहूं किसके लिए मध्यवर्ती वस्तु है सो आपसे पूछा जा रहा है, मतलब गेहूं की मदद से हमको क्या क्या चीज़ बना सकते हैं। तो गेहूं की मदद से आपका चपाती भी बनता है, बिस्किट तो बनबे करता है, केक भी बनता है, ठीक है। तो गेहूं की मदद से ही ये सब बनता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि किसी वर्ष जीडीपी की गणना में निम्न में से किस मद के मूल्य को शामिल नहीं किया जाएगा। तो नई कार के मूल्य को शामिल किया जाता है, हाँ नई कार मतलब अंतिम वस्तु, अंतिम वस्तुओं के मूल्य के शामिल किया जाता है, ठीक है। तो नई नई कार आपका क्या होगा, अंतिम वस्तु हो गया, ठीक है, इसको शामिल किया जाएगा। प्रयुक्त कार की बिक्री का मूल्य, प्रयुक्त कार के मतलब जो आपका सेकंड हैंड कार है उसका हम लोग बेच रहे हैं तो उसको शामिल किया जाएगा कि नहीं। एक बार हम लोग नया कार खरीदे थे ना, उस समय अगर हम हम लोगों ने क्या किया था, कार के मूल्य को शामिल कर लिया था। प्रयुक्त अब सेकंड हैंड आपको चला करके फिर हम बेच रहे हैं तो उसको हम लोगों को शामिल नहीं करना है, क्योंकि पहली बार हम लोगों ने शामिल कर लिया था, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा, प्रयुक्त कार की बिक्री के मूल्य को शामिल नहीं किया जाता है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसी किस विधि से जीडीपी की गणना की जाती है? तो मूल्य वृद्धि विधि से भी की जाती है, आय विधि से भी की जाती है, व्यय विधि से भी किया जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इनमें से सभी ही इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये तीनों से जीडीपी की गणना की जा सकती है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि सन 2016 में किए गए विमुद्रीकरण किस मूल्य के नोट के बाजार पर चलन से बाहर किया था? यानी कि 2016 में जो नोटबंदी किया था उसमें कौन कौन सा नोट बंद किया गया था? तो पाँच सौ रुपये और हज़ार के नोट को बंद किया गया था क्या। चलिए ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा एक कार्य केंद्रीय बैंक का कार्य नहीं है? तो केंद्रीय बैंक का कौन सा कार्य नहीं है बच्चों? देखिए मुद्रा का निर्गमन करना, यानी कि नोट कौन जारी करता है? केंद्रीय बैंक जारी करता है, ठीक है। तो ये काम हो गया। साख का निर्माण करना, साख पर नियंत्रण करना, यानी कि कर जो जो होता है उस पर नियंत्रण कौन करता है, ठीक है। तो ये करता है आपका आरबीआई ही साख पर नियंत्रण करता है। उसके बाद देखिए जनता का स्वीकार करना, जनता हम लोग हो गए तो क्या हम लोग आरबीआई में जमा करने के लिए जाते हैं क्या? वो हमारे जमा को स्वीकार करता है क्या? नहीं करता है। तो यही इसका एक कार्य नहीं हो गया, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए चौथा ऑप्शन दिया था सरकार का बैंक, तो आरबीआई को यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को, केंद्रीय बैंक को सरकार का बैंक भी कहा जाता है, बैंकों का बैंक भी कहा जाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का केंद्रीय बैंक है, तो भारत का केंद्रीय बैंक कौन है बच्चों? आपका रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया भारत का केंद्रीय बैंक है, यानी कि भारतीय रिजर्व बैंक आपका भारत का केंद्रीय बैंक है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। बाकी बात ये सब जो आप लोग देख रहे हैं ये आपका तीनों state bank, bank of India, central bank of India, bank of Baroda, Punjab national bank, ये सब आपका क्या है, ये सब आपका व्यापारिक बैंक है, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस निम्नलिखित में से सबसे तरल मुद्रा कौन सी है? तो सबसे तरल मुद्रा जो होती है एमोन मुद्रा जो होती है सबसे तरल मुद्रा होती है, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि उपभोग फलन फलन सी और ए प्लस बी वाई में प्रेरित उपभोग क्या है? तो देखिए बच्चों उपभोग फलन में यहाँ पे देखिए जो आपका यहाँ पे जो आपका ये इक्वेशन दिया हुआ है सी बराबर ए प्लस बी वाई, इसमें से कौन प्रेरित उपभोग है तो आपसे पूछा जा रहा है। तो देखिए बच्चों जो सी होता है वो क्या होता है, आपका उपभोग होता है, ठीक है। उसके बाद ये आपका क्या होता है, ये आपका होता है स्वायत्ता उपभोग होता है, मतलब कि आप कमाएं या ना कमाएं, आप आपकी इनकम हो या ना हो, जीने के लिए आप जो खाते हैं बच्चों खर्चा तो करना पड़ेगा जीने के लिए ना, सामान तो खरीदना पड़ेगा खाने पीने के लिए, तो वो जो खर्च होती है उसी को क्या कहते हैं, स्वायत्ता उपभोग कहते हैं, ठीक है। तो ये आपका स्वायत्ता उपभोग होती है। बाकी बात बी वाई बच गया, तो बी वाई ही आपका क्या है, प्रेरित उपभोग है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। आपका एक इक्वेशन दिया हुआ है कि एमपीसी और एमपीएस बराबर क्या होता है, तो हमेशा याद रखिएगा कि एमपीसी और M P C O plus M P S बराबर क्या होता है, एक होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है कि निम्न निम्न रेखा चित्र में से स्वायत्त निवेश की रेखा कौन सी है। तो स्वायत्त निवेश की यहाँ पे बात की जा रही है, तो समझिए स्वायत्त निवेश किसको कहते हैं। स्वायत्त निवेश उस निवेश को कहते हैं बच्चों जिसे आय बढ़ने पर नहीं बढ़ाया जाता है, ठीक है, आय बढ़ने पर नहीं बढ़ाया जाता उसी को क्या कहते हैं, स्वायत्त निवेश कहते हैं, ठीक है। तो देखिए बच्चों ये देखिए या, ये जो रेखा है आपका सीडी, देखिए सीडी यानी कि आय बढ़ रहा है, आय बढ़ रहा है इधर आ रहा है, ठीक है। एक देखिए मतलब यहाँ यहाँ जीरो आय है, यहाँ एक है, यहाँ दो मान लेते हैं, यहाँ तीन मान लेते हैं, यानी कि एक तरह से ये इधर क्या हो रहा है, इधर आकर के बढ़ रहा है। लेकिन जो आपका निवेश है बच्चों उसको नहीं बढ़ाया जा रहा है, निवेश आपका ऊपर इसको नहीं किया जा रहा है, ये आ तो बढ़ रहा है आपका, आय तो बढ़ रहा है, लेकिन निवेश को ऊपर नहीं किया जा रहा है, उसी को क्या कहते हैं, स्वायत्त निवेश कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सीडी, सीडी जो आपका है बच्चों ये आपका स्वायत्त निवेश है, तो सीडी किसमें, ऑप्शन नंबर सी में, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, किसी अर्थव्यवस्था में यदि एमपीएस बराबर जीरो पॉइंट चार है तो गुणक का मान क्या होगा। गुणक बराबर यानी कि के का मान पूछा है, तो हम लोग जानते हैं कि के बराबर क्या होता है, one by M P S होता है। रट लीजिए फार्मूला यार, क्या दिक्कत है। तो के बराबर एम पी एस होता है, तो के का के, के का वैल्यू पूछा है तो एम पी एस का वैल्यू यहाँ पे हम लोग पुट कर देंगे। एम पी एस का वैल्यू कितना दिया है, जीरो पॉइंट चार दिया हुआ है, ठीक है। तो ये पॉइंट है, पॉइंट को हटाएंगे तो ऊपर क्या बैठेगा, ए, एक जीरो बैठ जाएगा, ठीक है। तो अगर जीरो दस को हम लोग, अब क्या हुआ, अब नया क्वेश्चन बन गया दस बटा चार, ठीक है। अब दस बटा दस को चार से हम लोग भागा देंगे तो क्या आएगा, तो दो पॉइंट पाँच आ जाएगा, ठीक है। तो जो के की वैल्यू होगी वो दो पॉइंट पाँच होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से प्रत्यक्ष कर का एक उदाहरण नहीं है। यहाँ पे आपका जो कर दिया हुआ है इनमें से कौन आपका डायरेक्ट टैक्स का उदाहरण नहीं है, सो आपसे पूछा जा रहा है। तो प्रत्यक्ष कर किसे कहते हैं पहले समझिए बच्चों। ऐसे कर को प्रत्यक्ष कर कहते हैं कि अगर किसी पर लगाया गया है तो वो दूसरे पर नहीं टाल सकता है, उसी को क्या कहते हैं, प्रत्यक्ष कर कहते हैं। तो इस, इसका एग्जाम्पल क्या है, उपहार कर। जो उपहार ले रहा है उसी पर उसी पर वो टैक्स लगाया वो दूसरे पर नहीं टाल सकता है। संपत्ति कर, संपत्ति कर यानी कि आपका संपत्ति जिस प्रकार से बढ़ेगा उस पर आप ही को उस, उस पर उस प्रकार से आपका टैक्स बढ़ेगा और वो टैक्स आप ही को देना पड़ेगा, आप दूसरा पर नहीं टाल सकते हैं। उसके बाद है जीएसटी। जीएसटी जो आपका है बच्चों, ठीक है, जीएसटी आपका है, ये क्या है, प्रत्यक्ष कर का उदाहरण नहीं है या प्रत्यक्ष कर का उदाहरण है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा, जीएसटी जो सामान पर लगाया जाता है, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से सार्वजनिक वस्तु का एक उदाहरण नहीं है। सार्वजनिक वस्तु किसको कहते हैं, जो सभी को यूज कर सकता है, जो सरकारी वस्तु होता है, ठीक है, उसी को सार्वजनिक वस्तु कहते हैं। तो कार सरकारी होता है क्या, मारेगा किसी के कार में चढ़िएगा। सड़क, सड़क क्या होता है, सरकारी होता है, ठीक है। तो ये क्या है, सार्वजनिक वस्तु है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन कि भारत में जीएसटी कब लागू किया गया था। तो जीएसटी कब लागू किया गया था, 2017 में, 1 जुलाई 2017 को जीएसटी लागू किया गया था। अगला क्वेश्चन है कि राजस्व व्यय एवं राजस्व प्राप्तियों के अंतर को क्या कहा जाता है? तो राजस्व व्यय और राजस्व प्राप्तियों के अंतर को क्या कहा जाता है? राजस्व घासा का, घाटा कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। उसके बाद देखिए आपका अगला क्वेश्चन है अड़तीस नंबर का। अड़तीस नंबर का क्वेश्चन है कि व्यापार संतुलन क्या है? तो जो आपका है बच्चों निर्यात, निर्यात और निर्यात और आयात का जो अंतर होता है उसी को क्या कहते हैं? व्यापार संतुलन कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि यदि किसी भा-, कोई भारतीय किसी चीनी मोबाइल कंपनी को, देखिए चीनी मोबाइल नहीं, चीनी मोबाइल कंपनी को खरीदता है तो इसे लेन देन में भारत के भ-, भुगतान संतुलन में कहाँ दर्ज किया जाएगा? तो देखिए बच्चों हम लोगों ने क्या किया, भारतीय ने क्या किया, मोबाइल कंपनी को खरीदा, तो क्या किया, पैसा क्या करना पड़ेगा, देना पड़ेगा, ठीक है। कंपनी को खरीद रहा मतलब पूंजी वाला पूंजी खाते में जाएगा, ठीक है। पहली बात कंपनी खरीदे तो पूंजी खाते में जाएगा, अगर वस्तु खरीदे तो चालू खाता में जाएगा, ठीक है। तो कहाँ जाएगा, पूंजी खाता में जाएगा। पैसा ले-, कंपनी खरीदा तो पैसा देना पड़ेगा, यानी क्या करेगा, हमारे खाते से पैसा कटेगा, उसी को कहा जाता है पैसा डेबिट, मतलब डेबिट होगा। देखिए आपके अकाउंट में पैसा घुसता है तो तुरंत लिखता है यू, यूर अकाउंट में क्रेडिट क्या गया, क्रेडिट हैज बीन पाँच हज़ार दस हज़ार, इस प्रकार से लिखता है कि नहीं लिखता है। तो क्रेडिट का मतलब क्या होता है, जमा होना, और डेबिट का मतलब क्या होता है, मतलब ये वहाँ से कटना, ठीक है। तो क्या करेगा, पैसा कटेगा, तो किसमें पैसा कटेगा, पूंजी खाते में, ठीक है। तो किससे, किसमें दर्ज होगा, तो पूंजी खाते में डेबिट मद में, ये डेबिट मद में क्या होगा बच्चों, दर्ज होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा मद भुगतान संतुलन के चालू खाते का एक घटक है? तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वस्तुओं का निर्यात, ये आपका ये भुगतान संतुलन, ये जो आपका मद है बच्चों वस्तुओं का निर्यात, ये भुगतान संतुलन के चालू खाते का एक घट है, ठीक है, ये एक घटक है। तो ऑप्शन नंबर ई डी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से मैंने आपको चालीस क्वेश्चन को एक्सप्लेन करके बताया। इसके बाद अभी हम वीडियो लंबा हो गया है, इसके बाद हम लोग सब्जेक्टिव क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, ठीक है, जिसका अभी कुछ देर के बाद वीडियो अपलोड कर दिया जाएगा। तो चैनल पे नए हैं बच्चों तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही साथ चैनल पे पहली बार आएँ तो वही सब्सक्राइब भी आपको करना है, वीडियो को दोस्तों में शेयर जरूर करें, वीडियो अच्छा लगा हो तो, ठीक है। चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।